You said never let me go. You said.
सभी को नमस्कार। आज का वीडियो बड़ा ही स्पेशल होने वाला है। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा टूल्स बताने वाला हूँ, एक सीक्रेट टूल्स भी आप इसको बोल सकते हैं। शायद ही आपको यूट्यूब पे ये टूल्स के बारे में बताया जाता होगा, लेकिन मैं आपको आज इस टूल्स के बारे में मेरा जो नॉलेज है, मेरा जो एक्सपीरियंस है, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। देखिए, मैं आपको एक बात बोल दूँ, अगर आपके पास नॉलेज है, आपके पास एक्सपीरियंस है, तो उसको लोगों के साथ शेयर कीजिए, लोगों के साथ बांटिए। इससे खुशियाँ बढ़ेंगी, आप भी बढ़ेंगे, लोग भी बढ़ेंगे, साथ-साथ बढ़ेंगे और साथ-साथ बढ़ेंगे तो सबका विकास भी होगा, सबका विकास होगा। तो बढ़िया सा विकास होने के बाद में देश की इकोनॉमी में सब बराबर से हम क्या करेंगे, योगदान दे पाएंगे। सो हम बढ़ेंगे, समाज बढ़ेगा, देश बढ़ेगा। तो इसी मोटो के साथ वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अपने उस सीक्रेट टूल्स की जिसके बारे में हम आज डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, ये वीडियो ठीक उसी प्रकार से होने वाला है जिस प्रकार से आपको एक 33 का ईएमए का जो हमारा वीडियो हुआ था, वो वीडियो मैंने आपको वहाँ पे प्रोवाइड किया था। आप लोगों ने बहुत प्यार दिया उस वीडियो को, उसके लिए मैं सबका मनपूर्वक आभार मानना चाहूँगा, सबका धन्यवाद करना चाहूँगा कि आप लोगों ने उस वीडियो को प्यार दिया। लेकिन एक विश्वास के साथ बोल रहा हूँ, उससे भी ज़्यादा आप इस वीडियो को प्यार दोगे और इस वीडियो में जो टूल्स हम डिस्कस करेंगे वो बहुत पावरफुल होने वाला है। अब समझ लेते हैं कि वो टूल्स है क्या। देखिए, ये टूल्स जो है, ये टूल्स क्या काम करेगा हमारा। पहला तो ये टूल्स हमें मार्केट में ट्रेंड के बारे में पता करने को सहायता करेगा। अब आप बोलोगे सर ट्रेंड के बारे में पता करने के लिए सहायता कैसे करेगा, तो वही तो बात यहाँ पे हमें डिस्कस करनी है ना। तो आप थोड़ा सा वीडियो में पेशेंस रखिए, बने रहिए। अगर आप एक ट्रेडर है, सेफ साइडर ट्रेडर है, अपनी जर्नी में अगर आप चाहते हैं कि मैं सुधार लाऊं, मैं थोड़ा सा एक सेफ साइडर ट्रेडर बनूं और मार्केट से पैसा कमाऊं, तो ये वीडियो आपके लिए है। क्योंकि मार्केट में पैसा तभी बन पाएगा जब आपको पता चलेगा कि मार्केट का जो ट्रेंड है वो ट्रेंड क्या होने वाला है। ठीक है, सो ये बहुत मुश्किल होता है एक न्यू ट्रेडर्स के लिए या किसी भी एक्सपीरियंस ट्रेडर के लिए कि मार्केट का जो ट्रेंड है वो कॉन्टिन्यूसली किस डायरेक्शन में जाने वाला है। तो वही बात आज हम इस वीडियो में जानेंगे। देखिए, अब उस टूल्स के बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं कि वो टूल्स है क्या। देखिए, मैं जिस टूल्स की बात करने वाला हूँ वो आपको मार्केट में बताएगा कि मार्केट का जो ट्रेंड है वो डाउन साइड है या मार्केट का जो ट्रेंड है वो अप साइड है। ठीक है, ठीक इसी प्रकार से हमने हमारे 33 ईएमए वाले फॉर्मूले में समझा था कि मार्केट में जो Trend है, वो ट्रेंड हम कैसे पता कर सकते हैं हमारे ईएमए वाले फार्मूला से। 33 का ईएमए का फार्मूला यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगा, बस इसी चैनल पे मिलेगा आपको वो फार्मूला। सर्च मार के देख लीजिए E M A thirty three formula आपको सिर्फ अपने चैनल पे दिखेगा, किसी और चैनल पे नहीं दिखेगा, क्योंकि मैं बड़ी रिसर्च, बड़ी पढ़ाई, स्टडी करने के बाद मैं यहाँ पे लेके आता हूँ आपके लिए। कोई भी जो टूल्स लाना होता है, जो कोई भी स्ट्रैटेजी अगर लानी होती है वो, ठीक है। और पहली बात तो ये बोलूँ मैं ऑनेस्टली, मैंने ऐसा नहीं कि मैंने मार्केट से प्रॉफिट जनरेट किया है, ऑनेस्टली मैंने भी बहुत सारा लॉस किया है मार्केट में। उस लॉस के बाद में ही सीखा है और मार्केट लॉस के बाद में ही सिखाता है, इतनी बात आप ध्यान में रखना। बट अगर आप, आपके पास कोई ऐसा एक चैनल मिल जाए, ऐसा कोई एक व्यक्ति मिल जाए जो आपको सही तरीके से बता सके कि यस, कि उसने लॉस के बाद में ये ये स्ट्रैटेजीज मार्केट से सीखी है, ऐसा मार्केट ने उसको सिखाया है, तो होप कि आप आपकी जर्नी में कामयाब हो पाए जल्दी से, ठीक है। तो सर चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए उस टूल्स को समझने से पहले उसका कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं कि कॉन्सेप्ट क्या है। सर कॉन्सेप्ट सिंपल है, वो टूल हमें ट्रेंड के बारे में पता देने वाला है कि मार्केट में क्या ट्रेंड रहता है, ठीक है। लेटेस्ट चार्ट से समझेंगे, बैक टू बैक टेस्ट करते चलेंगे, उसको एग्जाम्पल के साथ देखेंगे। लेकिन आप जब भी उसको यूज़ करें तो यूज़ करने से पहले मैं आपको बता दे रहा हूँ, आप उसको पेपर ट्रेड कीजिए, आप उसको बैक टेस्ट कीजिए, देन आपको उसमें कंफर्टेबल कॉन्फिडेंस अगर आता है तो आप उसको एक छोटे से कैपिटल के साथ मार्केट में लाइव उससे एक बढ़िया सा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। और दूसरी बात, एक एज अ डिस्क्लेमर बता देता हूँ, जो भी करना है आपके भरोसे आपको प्रैक्टिस करके करना है, ठीक है। अब यहाँ पे एक बात ध्यान में रखिए कि वो उस टूल्स को आपको कहाँ से लगाना है। अब आप आ गए होंगे ट्रेडिंग व्यू के चार्ट पे। ट्रेडिंग व्यू के चार्ट पे आने के बाद आपको यहाँ पे इंडिकेटर वाला सेक्शन दिख रहा है, तो वो टूल्स आपको इंडिकेटर वाले सेक्शन पे नहीं मिलेगा। वो टूल्स जो है वो मिलेगा आपको, बहुत छुपा हुआ टूल है ट्रेडिंग व्यू के प्लेटफॉर्म पे। आपको क्या करना है, आपको जाना है इस वाले प्रोजेक्शन वाले टूल्स में या उस वाले, इसमें जाना है आपको सेक्शन में। यहाँ पे थोड़ा सा नीचे की तरफ अगर स्क्रॉल करोगे तो आपको एक टूल्स वहाँ पे मिलेगा एंकर VWAP करके। तो उस एंकर VWAP को क्या कर लेना है, आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप सिलेक्ट करोगे, अब यहाँ पे हमें क्या करना है, टेस्ट करना है कि क्या सच में हमारा एंकर VWAP का जो टूल है वो हमें मार्केट में ट्रेंड के बारे में बताता है या नहीं। पहले उस टूल को हमारे चार्ट पे लगा लेंगे। चार्ट पे लगाने के बाद आपको कॉन्सेप्ट समझाऊंगा। कॉन्सेप्ट समझाने के बाद में उसको धीरे-धीरे एग्जाम्पल के साथ बैक टेस्ट करते चलेंगे चार्ट पे ही। मैं आपको एग्जाम्पल यहाँ पे बहुत सारे बताने की कोशिश करूँगा, लेकिन वीडियो लंबा ना हो जाए इसकी वजह से चार या पांच एग्जाम्पल के साथ हम चलेंगे कॉन्टीन्यूसली चार्ट पे। ऐसा नहीं कि इस चार्ट पे है और दूसरे चार्ट पे मैंने देख लिया, नहीं, कॉन्टीन्यूसली देखेंगे। ये आठ तारीख का चार्ट है तो हम सात तारीख के इस पे देखेंगे, छः तारीख के इस पे देखेंगे, पाँच तारीख के चार्ट पे देखेंगे कि क्या हमारा ये टूल्स काम करता है। तो चलिए अब हमने वो सिलेक्ट कर लिया। तो सिलेक्ट करने के बाद वो डायरेक्टली आपके चार्ट पे नहीं आएगा। आपको क्या करना होगा, चार्ट पे पहले क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से आपको वो इंडिकेटर्स वहाँ पे दिखेगा या टूल्स आपका दिखेगा। अब सर मुझे डे एक दिन का चार्ट लेना है, तो एक दिन का चार्ट कहाँ पे दिखेगा अभी मुझे, अगर मैं आपको एक मिनट, एक दिन का चार्ट मुझे कहाँ पर दिखेगा, ये यहाँ पर दिखेगा, ठीक है। तो इस पाँच तारीख के चार्ट पे मुझे देखना है कि पाँच तारीख के चार्ट पे या आठ तारीख के चार्ट पे आप ले सकते हो, सॉरी पाँच तारीख के चार्ट पे मुझे देखना है, आठ तारीख नहीं है ना, तो पाँच तारीख के चार्ट पे इसको क्या करना है, आपको क्लिक करके यहाँ पे सिंपली इसको स्क्रॉल यहाँ पे खींचना है और इस कैंडल पे लगा देना है। है। अब ये आपके पाँच तारीख के चार्ट पे पूरी तरह से लग चुका है, पाँच जनवरी के चार्ट पे। अब इसका कॉन्सेप्ट क्या है सर, कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल है। इस टूल में आपको क्या दिख रहा है, ये टूल एक बैंड की तरह दिख रहा होगा, ग्रीन ग्रीन है ना, ऐसा लाइट ग्रीन कलर आपको उसका दिख रहा होगा। इसमें तीन लाइन्स है, एक अपर ग्रीन लाइन, एक मिडल ब्लू लाइन और नीचे का लोअर ग्रीन लाइन। मतलब दो ग्रीन लाइन है, एक अपर ग्रीन लाइन और लोअर ग्रीन लाइन, और बीच में का जो लाइन आपको दिख रहा है वो है एक ब्लू लाइन। अब सर इसका कॉन्सेप्ट क्या है, कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल है। जब भी आप इसको चार्ट पे लगा लोगे फर्स्ट वाली कैंडल से, मतलब जिस दिन मार्केट ओपन होता है उस कैंडल पे आप इसको लगा लोगे, तो अब इसका कॉन्सेप्ट ट्रेंड पहचानने का क्या है, बहुत सिंपल है। अगर मार्केट लोअर ग्रीन लाइन पे ट्रेड करता है या लोअर ग्रीन लाइन के नीचे थोड़ा सा उसके दूर ट्रेड करता है, तो मैं ये मान के चल सकता हूँ कि मार्केट में वहाँ पे जो ट्रेंड है वो ट्रेंड जो है डाउन ट्रेंड होने वाला है, ठीक है। कॉन्सेप्ट समझो, लोअर ग्रीन लाइन पे अगर मार्केट ट्रेड करता है या लोअर ग्रीन लाइन से थोड़ा सा दूर मार्केट अगर ट्रेड करता है, तो मैं ये मान के चल सकता हूँ कि मार्केट में वहाँ पे जो ट्रेंड है वो ट्रेंड अब पुट साइड का रहने वाला है या नीचे की साइड में मार्केट वहाँ से जाने वाला है, ठीक है। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, यहाँ पे जैसे ही कैंडल्स ने क्या किया, कैंडल्स ने यहाँ पे ट्रेड करना स्टार्ट किया, ठीक है। एक मिनट, जैसे ही कैंडल्स ने क्या किया, यहाँ पे ट्रेड करना स्टार्ट किया इस वाले ग्रीन लाइन पे नीचे के, तो आप देख सकते हैं नीचे की साइड में एक डाउनफॉल हमें नीचे की साइड में शार्पली वहाँ पे देखने को मिला, ठीक है सर। इसका उल्टा कंसेप्ट हमें लगा लेना है कि अगर कैंडल्स क्या करती है, अगर कैंडल्स, एक मिनट मैं थोड़ा सा यहाँ पे इसको थोड़ा नीचे कर देता हूँ। अगर कैंडल क्या करती है, एक मिनट, ठीक है, मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पे लगा लेता हूँ। अगर कैंडल क्या करती है, कैंडल्स अगर यहाँ पे इस वाली अपर ग्रीन लाइन के ऊपर ट्रेड करती है या उस अपर लाइन पे ट्रेड करती है, तो मैं ये मान के चलूँगा कि जो मार्केट में ट्रेंड रहने वाला है वो मार्केट में ट्रेंड ऊपर की साइड में रहने वाला है। ठीक है, कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। और ट्रेंड चेंज कब होगा? सर ट्रेंड चेंज तभी होगा जब मार्केट में कैंडल्स जो है वो इस वाली ब्लू लाइन को क्रॉस करेंगी। मान लीजिए अगर मार्केट लोअर ग्रीन लाइन पे ट्रेड कर रहा है तो मार्केट का ट्रेंड डाउन है, तो डाउन ट्रेंड चेंज कब होगा अप ट्रेंड में? जब कोई कैंडल इस ग्रीन लाइन को क्रॉस करके ऊपर की साइड ना जाए तब तक। ठीक है, और ऊपर से नीचे की साइड में ट्रेंड कब चेंज होगा? जब ऊपर से कोई कैंडल नीचे आए और इस ब्लू लाइन को यहाँ पे क्रॉस करके नीचे जाए। ठीक है, ये ट्रेंड चेंज वाली बात है। लेकिन हमारा मेन मुद्दा क्या है कि मार्केट में ट्रेंड पहचानना, कि मार्केट में हम ट्रेंड को पहचाने कैसे। बात सिंपल है, लोअर ग्रीन लाइन के ऊपर अगर कैंडल ट्रेड करती है, नीचे सॉरी लोअर ग्रीन लाइन के ऊपर अगर ट्रेड, ऊपर मतलब यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे, और उससे दूर थोड़ा नीचे करती है, तो हम और भी ज़्यादा कंफर्म हो जाएंगे कि वहाँ पे मार्केट जो है वो एक डाउन साइड का मोमेंटम नीचे की साइड में वहाँ पे देने वाला है, या जो मार्केट में ट्रेंड है वो ट्रेंड जो है नीचे की साइड में मुझे वहाँ पे मिलने वाला है। इतनी बात क्लियर है। ऊपर की साइड का भी कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। नीचे की लोअर ग्रीन लाइन पे अगर मार्केट ट्रेड करता है तो नीचे का ट्रेंड लेके मुझे चलना है, और ऊपर की ग्रीन लाइन पे अगर मार्केट ट्रेड करता है तो मुझे ऊपर का ट्रेंड लेके चलना है, अपसाइड का ट्रेंड। ठीक है, अब थोड़ा सा और क्लियर समझा देता हूँ, फिर हम इसको टेस्ट करते देखेंगे वन बाय वन। अभी पहले मैं इसको क्लियर कर देता हूँ, क्लियर हो चुका है। यहाँ पे देखिए, ये हमारा है एंकर्ड VWAP जो यहाँ पे चार्ट पे लगा हुआ है। कॉन्सेप्ट समझ में आ गया? कॉन्सेप्ट सिंपल है। अगर मार्केट यहाँ पे नीचे की साइड लोअर ग्रीन लाइन पे ट्रेड करता है तो down trend, upper green line पे ट्रेड करता है या उससे थोड़ा दूर ट्रेड करता है तो अप ट्रेंड। ठीक है, ट्रेड कब नहीं लेना है? ट्रेड तब नहीं लेना है, मार्केट साइडवेज तब रहेगा जब मार्केट क्या करेगा, मार्केट यहाँ पे इस बैंड में ट्रेड करेगा, है ना, इसमें ट्रेड करेगा तब मार्केट साइडवेज रहेगा, तब वहाँ पे ट्रेड अपॉर्चुनिटी प्लान करनी ही नहीं है, मार्केट में जाना ही नहीं है ना भाई। ठीक है, बहुत बात सिंपल है, कॉन्सेप्ट समझ लिए, कॉन्सेप्ट समझ लिए होगे तो चार्ट पर हम इसको बहुत बढ़िया तरीके से टेस्ट करके चल सकते हैं। बहुत सीक्रेट बात बता रहा हूँ, ये आपको यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलेगा। ठीक है, चलेंगे अभी इसको क्लियर करता हूँ और इसको धीरे धीरे अभी टेस्ट करते चलेंगे। सर पहले तो इसी चार्ट से समझ लेंगे, हमारे पाँच जनवरी के चार्ट से। ठीक है, तो वहाँ पे लगा लेते हैं पहले अपना ये वाला टूल। तो जैसे ही लगाया, मुझे पाँच जनवरी के चार्ट की ओपनिंग कैंडल चाहिए, वहाँ पे मैंने लेके गया और उसको छोड़ देना है, बस समझ में आ गया। अब यहाँ पे मार्केट ट्रेड कहाँ पे कर रहा है सर? मार्केट यहाँ पे जो ट्रेड कर रहा है वो लोअर ग्रीन लाइन पे ट्रेड कर रहा है, और इसीलिए ट्रेंड जो है नीचे की साइड में कौन सा है, डाउन ट्रेंड। यस, चेक हो गया, यस सर चेक हो गया। और चलते हैं पीछे और टेस्ट करेंगे।
पाँच जनवरी का हो गया। अब हम आते हैं पाँच जनवरी के पीछे वाली डेट चार जनवरी। तो चार जनवरी की कैंडल कौन सी है? ये वाली। तो मैं उस मैं उस वाले को वहाँ तक ले आता हूँ, ठीक है। ये चार जनवरी की कैंडल पे मैंने उसको ले आया और छोड़ दिया, बस वो लग जाएगा अपने आप। तो चार जनवरी के चार्ट पर अब हमारा ये टूल लग चुका है। अब देखिए यहाँ पे मार्केट कहाँ पे ट्रेड कर रहा है सर? अपर वाली ग्रीन लाइन पे ट्रेड कर रहा है। तो मार्केट में ट्रेंड कौन सा है सर? अप ट्रेंड है। मार्केट में ट्रेंड कौन सा है? अप ट्रेंड है। तो क्या यहाँ पे हमारा टूल से चेक हो गया, वेरीफाइड हो गया? यस सर, यहाँ पे चेक हो गया। चार जनवरी का चार्ट हो गया। अब आते हैं तीन जनवरी के चार्ट पे। तो तीन जनवरी के चार्ट पे हम लेके चलेंगे अभी इस टूल को। ओके, वन बाय वन, ये है हमारी तीन जनवरी की कैंडल। तो इस पर क्लिक करूँगा तो एक मिनट, इस पर क्लिक करेंगे और इसको लाएंगे मैं तीन जनवरी के चार्ट पे, ठीक है। लेके आ गए सर, छोड़ देना है, छोड़ दिया। तीन जनवरी के चार्ट पे अभी हमारा टूल लग चुका है, टूल लग चुका है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे कहाँ पे मार्केट ट्रेड कर रहा है? इस अपर ग्रीन लाइन पे। कैसा मोमेंटम मिला? ऊपर की साइड का मोमेंटम मिला, मिला ना सर, ऊपर की साइड में ट्रेड मिला। यहाँ पर भी देख लीजिए, है ना, ऊपर की साइड में ट्रेड मिला। क्या हमारा तीन जनवरी के चार्ट पे टेस्ट हो गया? Yes sir, obviously check, back to back result मिल रहे हैं। और देखेंगे सर, कोई दिक्कत नहीं, आराम से देखेंगे, ठीक है। तीन जनवरी का हो गया, अब हम दो जनवरी का देखेंगे। दो जनवरी के चार्ट पे इसको लेके चलेंगे यहाँ पे और छोड़ देंगे। ये हो गया हमारा दो जनवरी का चार्ट। अब ये हमारा जो टूल है दो जनवरी के चार्ट पे यहाँ पे लग चुका है, लग चुका है सर, यस सर। अभी क्या हुआ यहाँ पे, क्या हुआ है यहाँ पे हुआ है मार्केट कहाँ पे ट्रेड कर रहा है सर? लोअर ग्रीन लाइन पे। तो मार्केट में ट्रेंड कौन सा है सर? डाउन ट्रेंड। तो यहाँ पे चेक हो गया है सर, चेक हो गया। बहुत सिंपल है। अब आप इसको कहीं पर भी लगा लीजिए, आपको ट्रेंड के बारे में बताएगा, मतलब बताएगा। टूल्स बहुत सीक्रेट है, शायद आपको इंडिकेटर्स के बारे में बहुत बार बताया होगा यूट्यूब पे, लेकिन ऐसे टूल्स के बारे में कोई डिस्कस नहीं किया होगा, ठीक है। तो ये सारा मुझे आपको बताना था, थोड़ा सा देख लीजिए आप किस तरह से वर्क करता है, देख लिया ना, है ना, हमने टेस्ट भी किया किस तरह से वर्क करता है। मैं अभी इसको क्लियर कर देता हूँ। अब मेरी एक बात सुन लो, अब ये टूल्स जैसे ही आप यूज़ करोगे तो पहले बैक टेस्ट करना, पेपर ट्रेड करना। पेपर ट्रेड जब आप कंफर्ट हो जाओगे टूल के साथ में तो आपको ट्रेंड के बारे में पता चलना धीरे धीरे, जैसे ही कॉन्फिडेंस आ जाएगा वैसे आप मार्केट में इसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है। रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है, अपनी स्ट्रैटेजी को वहाँ पे बैक टेस्ट कीजिए, पेपर ट्रेड कीजिए, कॉन्फिडेंस आए तब मार्केट में एक छोटा कैपिटल लेके वहाँ पे आइए। अब सर मैं और एक और आपको वहाँ पे एक बात बताने जा रहा हूँ। मैंने एक वीडियो आपके लिए और अच्छा प्लान किया है सर, इतना कंफर्मेशन, परफेक्ट कंफर्मेशन देगा वो वीडियो, लेकिन उसके लिए सर एक कंडीशन है, एक टर्म है। देखिए मैं अगर आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूँ, आप लोगों के साथ मैं खुद भी ग्रो कर रहा हूँ, आपको भी ग्रो कराऊंगा, हम साथ साथ ग्रो करेंगे। मुझे उसका क्रेडिट भी नहीं चाहिए कि मैंने आप लोगों को ग्रो कराया, हम सब एक है, सब साथ बढ़ते चले जाएंगे। लेकिन एक बात बता रहा हूँ, वो वीडियो मैंने प्लान किया हुआ है, वो स्ट्रैटेजी बनाई हुई है। क्या सर?
एंकर VWAP और 33 का ईएमए का यूज़ करके परफेक्ट कंफर्मेशन लेके हम कैसे मार्केट में ट्रेड कर सकते हैं, वो वीडियो मैंने रेडी किया हुआ है। लेकिन अगर आपका सपोर्ट मुझे इस वीडियो में मिला तो मैं हंड्रेड एंड वन परसेंट वो वीडियो यहाँ पे लेके आऊँगा आपके लिए। बस इस वीडियो को वायरल कर दो, फैला दो, सेफ ट्रेडर के यहाँ पे इसको शेयर कर दो ताकि वो भी इसका फ़ायदा ले पाए। सो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो पे व्यू अगर आते हैं तो हम वो स्ट्रैटेजी यहाँ पे फ्री में डिस्कस करूँगा आप लोगों के साथ। कोई चार्जेस नहीं चाहिए, कोई फीस नहीं चाहिए, बस आपका प्यार चाहिए, आपका आशीर्वाद चाहिए और कुछ भी नहीं। सो गाइस आप लोगों को पसंद आया होगा। अब दो वीडियो हमारे हो चुके हैं कि हम ट्रेंड को कैसे पहचान सकते हैं। एक 33 का ईएमए का, आप चाहे तो वो यूज़ कीजिए, और अगर ट्रेंड पहचानने में दूसरा वीडियो अगर आपको चाहिए तो आप इस वीडियो को यूज़ कर सकते हैं। एंकर VWAP का टूल का यूज़ करके, वो टूल्स है प्रोजेक्शन के सेक्शन में आपको मिलेगा, इंडिकेटर वाले सेक्शन में आपको वहाँ पे नहीं मिलेगा। सो होप गाइज वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा, स्ट्रैटेजी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट ज़रूर कर देना। एंड दूसरी बात, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना, क्योंकि अमेजिंग कॉन्सेप्ट, अमेजिंग वीडियोस आपको इसी चैनल पे मिलेगा और कहीं पे नहीं। सो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय श्री राम।